सुप्रीम कोट ने ताज महल के पास ग्रीन बेल्ट में निर्माण पर रोक लगा रखी है सुप्रीम कोट द्वारा निर्माण पर रोक लगाने के बावजूत भी ग्रीन बेल्ट में लगातार अवैद निर्माण किये जा रही है इन अवैद निर्माडों को रोकने में ADA के अधिकारी नाकाम साबित हो रही है ताजमहल के पास नगला डीम ग्रीन वेल्ट में शामिल है यहां बस्ती बस गई है दो से तीन मंजला पक्की मकान बन गई है इससे भी ADA की बिफलता को समझा जा सकता है ताजगंज वर्ड में प्रभारी प्रवर्तन ADA सच्वगरिमा सिंग है यहां नवेंबर 2022 तक सहाएक अभियनता एकज सिंग और अभर अभियनता वियन सिंग थे दिसमबर 2022 पर जब EA की सच्वगर पंकरश शुकला वर केपी सिंग को जिम्मेदारी मिली वर्तमान में सहायक अभियंता सतीश कुमार और अवर अभियंता वीजेंदर सिंग्वा के पी सिंग है इस पूरे मामले पर जब ADA की सचिव और ताजगंज वार्ड में प्रभारी प्रवरतन गरिमा सिंग से बाचीत की गई तो उन्होंने बड़ी ही आसानी से बात को घुमाते हुए बोल दिया कि समय समय पर निगरानी की जा रही है वीडियो सीडी भी अपने पास रखे जा रही है लेकिन लगातार हो रहे अवैद निर्मार एडिये की सचिव गर्मा सिंग को दिखाई नहीं दे रही है और जो लोग शिकायत करते हैं उनकी शिकायत भी A.ड.ए में अंसुनी की जा रही है जो A.ड.ए के अधिकारी सुप्रीम कोड के आदेशों की अवहीलना करने में लगी हैं उनसे आम नागरिकों की शिकायत पर कारवाही की कैसी उम्मीद की जा सकती है प्राजनेहल के पास जो ब्रीन बेपर इसा लगतार सर्वे, भी और तर लीडियो से वीडियो पर इस कि दिए बनाके हम लोगों पर रखा दी गया है। और जो स्केत्स निर्माड को समस्की जा रही और आप जाता हो कोई दोत्तकरर सानियां मिलाएये जाता हैं अब देखना होगा कि A.D.A. और उत्रप्रदेश सरकार के आला दिकारी ताज महल के पास ग्रीन बेल्ट डेवलप कराने में कब तक सफल हुपाते हैं या फिर ग्रीन बेल्ट की जगा पर इसी तरह सुप्रीम कोट के आदेश के विपरित A.D.A. के अधिकारी लापरवाही दिखाते हुए अवैर निर्माड कराते रहेंगे आगरा विकास प्रादिकरण के अधिकारियों की लापरवाही की बज़ा से सुप्रीम कोट के आदेशों की लगातार अव्यलना हो रही है सुप्रीम कोट के साफ तोर पर आदेश हैं कि ताज महल के पास ग्रीन बेल्ट को डबलप किया जाए लेकिन इसी ग्रीन बेल्ट में लगातार अवैद निर्माड जारी है यहाँ पर अवैद निर्माड उपर एडिये के जो अधिकारी हैं वो सिर्फ नोटिस की कारवाई करते हैं लेकिन यहां अभी तक किसी भी तरह की एडिये की ओर से प्रभावी कारवाई देखने को नहीं मिली है यही बज़ा है कि पूरी ग्रीन बेल्ट को यहां पर बसा दिया गया है और बैद निर्मान लगातार जारी है अब देखने वाली बात होगी कि कब तक एडिये के अधिकारियों की नीन तूटेगी और सुप्रम कोट के आदेशों का वे पालंग कराने में सफ़ल हो पाएंगे अपने साती अरबास के साथ से यह शकील डीजी महरदा नियूज आगरा